हमारा बारवा पार्ट है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द अनेक शब्दों के लिए एक शब्द को अंग्रेजी में One Word Substitution कहां जाता है बच्चूं, आप आस्मान में बहुत से पक्षी उरते हुए देखते हैं तो आप उन्हें उर्णे वाले पक्षी कहते हैं कि वह पानी में रहती है तो आप उन्हें पानी में रहने वाले पशू कहते हैं तो बच्चों पक्षी कहां उरते हैं? आस्मान में और मचलियां कहां रहती हैं? पानी में क्या आपको पता है आसमान में उड़ने वाले और पानी में तैरने वाले को क्या कहते हैं जल में रहने वाले को जलधर कहते हैं और आकाश में उड़ने वाले को नपजर कहते हैं आपने देखा अनेक शब्दों के इस्थान पर एक शब्द ही प्रयोग किया गया है इसी कारण इन्हें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहा जाता है बात को कम शब्दों में प्रभावशीर धंग से कहने के लिए हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्दों का प्रयोग करते हैं तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमारे पुस्तक में इसे कैसे पढ़ाया है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कम से कम शब्दों में अपनी बात कहना एक कला है इससे भाषा सुन्दर और प्रभावशील हो जाती है इसके लिए लंबे व्याक्यांश के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग करते हैं जैसे जो मिट्टी के बर्तन बनाता है कुमार जिसे देख कर डर लगे डरावना जिसमें ग्यान हो ग्यानी पूजा करने वाला पुजारी शहर में रहने वाला शहरी प्रति दिन होने वाला दैनिक महीने में एक बार होने माला मासिक वर्ष में एक बार होने वाला वार्शिक सप्ताहिक जो दूद बेचता है दूद वाला जो सरकस में हसाने का काम करे जोकर जो मरीज का इलाज करता है डॉक्टर जो पत्र बाढ़ता है डाकिया गाउं में रहने वाला ग्रामिण सदा सत्य बोलने वाला सत्यवादी महनत करने वाला महंती जो डॉक्टर की मदद करती है नर्स जो जो चित्र बनाता हो चित्र का स्कूल में पढ़ाने वाली अध्यापिका कपड़े सिलने वाला दरजी सेना में काम करने वाला सैनिक तो बच्चों हमने क्या सीखा हमने सीखा बातों को प्रभावशाली बनाने के लिए लंबे व्याक्यांश के इस्थान पर एक शब्द का प्रयोक किया जाता है अभ्यास अभ्यास को अंग्रेजी में एक्सरसाइस कहते हैं पाठ की समझ उचत शब्दों के द्वारा खाली इस्थान भरिये का राम बहुत है वह सभी प्यासे लोंगों को पानी पिलाता है राम बहुत क्या है? महंती या आलसी राम बहुत महंती है ग भारतिय बहुत बहादुर होते हैं कौन बहादुर होते हैं? सैनिक या कलाकार सैनिक भारतिय सैनिक बहुत बहादुर होते हैं ड राश्ट्र पिता महात्मा गांधी थे वे कभी जूट का सहारा नहीं लेते थे जो जूट नहीं बोलता उसे हम क्या बोलते हैं? सत्यवादी तो राश्ट्र पिता महात्मा गांधी सत्यवादी थे भाशा की समझ उचित शब्दों पर गोला लगाईए कव में रहने वाले को कहते हैं में रहने वाले को ग्रामिर कहते हैं किसे ग्रामिर कहते हैं गाउं वाले को या शेहर वाले को गाउं में रहने वाले को ग्रामिर कहते हैं ख पत्र वाले को डाकिया कहते हैं डाकिया पत्र क्या करता है बाटता है या लिखता है डाकिया पत्र बाटता है तो यहां होगा पत्र बाटने वाले को डाकिया कहते है ग बनाने वाले को मूर्तिकार कहते है मूर्तिकार कौन बनाता है मूर्तिकार तो यहां होगा मूर्ति बनाने वाले को मूर्तिकार कहते हैं घव कपड़े धोने, सिलने वाले को दर्जी कहते हैं कपड़ा कौन सिलता है? दर्जी तो यहां होगा कपड़े सिलने वाले को दर्जी कहते हैं दिये गए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से रेखा खीच कर मिलान कीजिए का जो दूद बेचता है कौन बेचता है? दूद वाला ख जो सरकस में हसाने का काम करता है कौन हसाने का काम करता है? जो कर ग जो डॉक्टर की मदद करती है कौन करती है? नर्स ग जो क्रिकेट खेलता है कौन खेलता है? क्रिकेटर ड जो मरीज का इलाज करता है कौन इलाज करता है डॉक्टर भाशा की परक सही उत्तर पर सही का निशान लगाईए क सप्ता में एक बार होने वाला दैनिक या साप्ताहिक सप्ता में एक बार होने वाला साप्ताहिक ख जो शहर में रहता है शहरी या ग्रामीर जो शहर में रहता है शहरी झाल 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 झाल